नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ। बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि दिल्ली के LG वीके सक्सेना ने Punjab के सीएम Bhagwant Mann को पराली की समस्याओं से जल्द से जल्द कंट्रोल करने को लेकर के लेटर लिखा है। ये लेटर दरअसल Delhi LG ने इसलिए लिखा है क्योंकि लगातार देखने को मिल रहा है कि दिल्ली और दिल्ली के आसपास के क्षेत्रों में जो वायु प्रदूषण का लेवल है वो लगातार बढ़ता जा रहा है और इससे दिल्ली की जनता को सांस लेने में काफी ज्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। जिसके बाद Delhi LG के द्वारा ये लेटर Punjab के सीएम को लिखा गया है। इसी के साथ ही उनको चेतावनी दी गई है कि पराली जलाने की समस्या को जल्द से जल्द नियंत्रण में ले और इसको लेकर के कोई ठोस कदम उठाए, क्योंकि लगातार जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है दिल्ली का वो गिरता जा रहा है, जिसकी वजह से लोगों को तमाम तरीके की समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। साथ ही उन्होंने ये भी बोला कि Punjab की पराली की हवाओं ने और उसके धुआं ने दिल्ली को धुएं का चैम्बर बना रखा है, जिसकी वजह से लोग बीमार भी पड़ सकते हैं और ये बहुत बड़ी समस्या भी हो सकती है। आपको बता दें, इससे पहले देखने को मिला कि Arvind Kejriwal और Bhagwant Mann ने एक साझा प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया। इसी के साथ ही उन दोनों ने इस बात को स्वीकार किया कि Punjab से जलने वाली पराली का धुआं ही दिल्ली में आ रहा है, जो कि पॉल्यूशन की एक मेन वजह है। लेकिन इसके बाद उन्होंने ये कहा कि जो पराली जलने की समस्या है उसका नियंत्रण केंद्र सरकार को कर देना चाहिए। आपको बता दें कि इससे पहले जब Punjab में Congress की सरकार थी, सीएम चन्नी वहां के थे, तब वो ये कहते थे कि जो दिल्ली में पॉल्यूशन का लेवल गिरता जा रहा है उसकी एक वजह है और वो है Punjab में जलने वाली पराली। लेकिन अब जब Punjab में आपकी सरकार बन चुकी है तब केजरीवाल ये कह रहे हैं कि ये तो पूरे नॉर्थ इंडिया की समस्या है, ये उत्तर प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, बिहार और इसी के साथ ही तमाम राज्यों की समस्या है और जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है न सिर्फ दिल्ली का गिरा है बल्कि इन राज्यों का भी गिरा है। तो ये राज्य की सरकारें भी इसके लिए जिम्मेदार है और उनको भी ठोस कदम उठाने की आवश्यकता है। और इसी के साथ ही जब तक Punjab में उनकी सरकार नहीं बनी थी तब तक वो पराली को लेकर के कई सारी ऐसे स्कीम्स बताते थे, कई ऐसे सोल्यूशन बताते थे जिससे कि पराली की समस्या से निजात पाया जा सकता था। इसको लेकर के वो केमिकल के बारे में भी बताते थे कि केमिकल का पराली में छिड़काव कर देने से वो पराली गल जाती है और खाद के रूप में तब्दील हो जाती है। साथ ही उन्होंने पराली को सोना भी कहा था और कहा था कि इन पराली को फैक्ट्रियों में देने से आपको पैसे भी मिलेंगे। साथ ही इस पराली से गत्ते और इसी के साथ ही कोयला और ईंधन भी बनाया जा सकता था। ये तमाम ऑफर्स देते थे, लेकिन चुनाव से पहले जैसे ही Punjab में आपकी सरकार बनी, ये तमाम जो उनके सॉल्यूशंस हैं अब नजर नहीं आ रहे हैं, ना ही उनका केमिकल और ना ही उनकी फैक्ट्रियां। इसको लेकर भी लोग सवाल पूछ रहे हैं। फिलहाल आपको बता दें कि दिल्ली के उपराज्यपाल वीके सक्सेना ने Punjab के मुख्यमंत्री भगवंत मान को उनके राज्य में पराली जलाए जाने को लेकर के पत्र लिखा है। आपको बता दें कि Delhi LG वीके सक्सेना ने पत्र के जरिए भगवंत मान से ये कहा है कि Punjab में जल रही पराली को नियंत्रित करने के लिए तत्काल एक ठोस उपाय करें। इसने राष्ट्रीय राजधानी नई दिल्ली को एक बार फिर से गैस चैम्बर में तब्दील कर दिया है। साथ ही उन्होंने इसको लेकर के सीधे तौर पर पराली को जिम्मेदार ठहराया। दिल्ली में वायु प्रदूषण के खतरनाक हालात के बीच सीएम Arvind Kejriwal ने कहा कि ये सिर्फ राजधानी की ही नहीं समस्या बल्कि पूरे उत्तर भारत की समस्या है। उनका आपको बता दें कि Punjab के सीएम भगवंत मान के साथ शुक्रवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए सीएम Arvind Kejriwal ने यह कहा कि आरोप प्रत्यारोप का समय ये नहीं है। उन्होंने पीएम Modi से यह अपील की है कि वे आगे आकर इस पर ठोस कदम उठाएं। साथ ही Punjab में पराली जलाए जाने की घटनाओं को स्वीकार करते हुए Arvind Kejriwal ने ये भी कहा कि मान सरकार को अभी सिर्फ छह महीने ही हुए हैं, अगले साल तक इस पर नियंत्रण कर लिया जाएगा। लेकिन ये जो चीजें हैं वो चुनाव से पहले भी केजरीवाल कह रहे थे, लेकिन सरकार बनने के बाद ये बातें हवा हवाई हो गई। साथ ही उन्होंने कहा कि दिल्ली की हवा बेहद खराब हो गई है, लोगों को सांस लेने में दिक्कत हो रही है। हालांकि उन्होंने इसके साथ ही यूपी, बिहार, राजस्थान तक के कई शहरों के नाम गिनाते हुए ये कहा कि इन शहरों में भी हवा दिल्ली जितने ही खराब है, यानी कि वहां का भी पॉल्यूशन लेवल लगातार गिरता जा रहा है। उन्होंने कहा कि ये समस्या पूरे उत्तर भारत की है। जाहिर तौर पर सिर्फ आम आदमी पार्टी, Arvind Kejriwal, दिल्ली और Punjab की सरकार को इसके लिए जिम्मेदार नहीं है। साथ ही दिल्ली के सीएम ने यह भी कहा कि Punjab में और दिल्ली में हमारी सरकार है, ये वक्त एक दूसरे को गाली देने का नहीं बल्कि इतने संवेदनशील मुद्दे पर राजनीति का नहीं है, इससे समाधान नहीं निकलेगा। साथ ही उन्होंने कहा कि जनता को इससे फायदा नहीं होता है। Punjab में पराली जल रही है, हम मानते हैं इसके लिए किसान जिम्मेदार नहीं है। साथ ही उन्होंने कहा कि उन्हें समाधान मिल जाए तो वो नहीं जलाएंगे पराली को, और क्योंकि उन्हें भी नुकसान होता है। यदि Punjab में पराली जल रही है तो हम, हमारी सरकार जिम्मेदार है, हम इसकी जिम्मेदारी लेते हैं। और साथ ही उन्होंने कहा कि हमारी सरकार को फिलहाल छह महीने ही हुए हैं, छह महीने का वक्त बहुत कम वक्त होता है। ऐसे में Punjab में कई समस्याएं थी और इसको लेकर के हम अगले साल से काम करेंगे, ये कहना है सीएम भगवंत मान का। लेकिन देखने को मिला था कि जब Punjab में उनकी सरकार नहीं थी तो वही बार-बार ये दोष देते थे Arvind Kejriwal की ये जो सारी समस्या है जिसकी वजह से लगातार दिल्ली का पॉल्यूशन स्तर गिरता जा रहा है, खराब होता जा रहा है, यहाँ की हवा जहरीली होती जा रही है, तो इसके लिए वो Punjab को ही दोषी ठहराते थे और ये कहते थे कि जो पराली किसान वहां पर जला रहे हैं इसके लिए किसान के साथ-साथ वहां की सरकार भी जिम्मेदार है और उनको दिल्ली जैसे ठोस कदम उठाने चाहिए। आ, पूसा डिकम्पोजर जो केमिकल आता है उसका छिड़काव कराना चाहिए, फैक्ट्रियों में अपने पराली को देना चाहिए जिससे कि कोयला और ईंधन बनाया जा सके। लेकिन जब अब देखने को मिल रहा है कि Punjab में सरकार बन चुकी है तो ये भी रिकॉर्ड सामने आया है कि कैसे 2021 के ज्यादा मुकाबले यानी कि 33% से ज्यादा पराली जलने की समस्याओं में इजाफा हुआ है। इसी के साथ ही देखने को मिल रहा है रिपोर्ट्स के मुताबिक कि 24 घंटे के अंदर 1800 से भी ज्यादा पराली जलने की समस्या सामने आई है, यानी कि इन घटनाओं का खुलासा हुआ है। तो ये देखने को मिल रहा है कि जहां पराली जलाने की समस्या में गिरावट होनी चाहिए केजरीवाल की सरकार में, आम आदमी पार्टी की सरकार में, तो ये जो संख्या है और भी ज्यादा बढ़ती जा रही है, जो कि बेहद ही चिंताजनक विषय है। जहां इसको लेकर के पहले Arvind Kejriwal बार-बार Punjab सरकार को दोषी ठहराते थे जब वहां पर Congress की सरकार थी, तो अब वही Arvind Kejriwal ये कह रहे हैं कि ये पूरे उत्तर भारत की समस्या है, ये सिर्फ Punjab की समस्या नहीं है। Punjab की पराली जलने की वजह से ऐसा नहीं होता। लेकिन Punjab के ही बगल में हरियाणा है, हरियाणा में BJP की सरकार है, लेकिन वहां पर देखने को मिल रहा है कि 2021 के मुकाबले पराली जलने की घटनाओं में गिरावट दर्ज की गई है। तो सवाल ये पूछा जा रहा है कि इन दोनों ही राज्यों में किसान जो हैं ज्यादा फसल उगाते हैं धान की और इसमें पराली शामिल होता है, जिसकी वजह से वहां पर किसान परेशान होते हैं और इन पराली को जलाते हैं। लेकिन जब हरियाणा पराली जलाने की घटनाओं में कंट्रोल कर सकता है तो आखिर Punjab में ये चीजें देखने को क्यों नहीं मिल रही है और Punjab से ये ज्यादातर घटनाएं नोटिस क्यों की जा रही है पराली जलाने को लेकर के। फिलहाल दिल्ली के LG ने जिस तरीके से पत्र लिखा है तो माना जा रहा है इसको लेकर के सख्त कदम अब शायद आपकी आ, सरकार उठाएगी Punjab में और शायद पराली जलाने की जो समस्याएं हैं उसमें गिरावट आ सकती है। लेकिन जहां कल तक Arvind Kejriwal इसके लिए केंद्र सरकार को दोषी ठहरा रहे थे और ये कह रहे थे कि पीएम Modi को इस्तीफा दे देना चाहिए यदि वो पराली जलने की घटनाओं में कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन आज Arvind Kejriwal ये कहते हैं कि हम मानते हैं कि जो पोल्यूशन लगातार गिरता जा रहा है उसकी वजह पराली है और इस बात को हम स्वीकार भी करते हैं, लेकिन इसके लिए केंद्र सरकार और प्रधानमंत्री Modi को आगे आना होगा और हम उनसे अपील करते हैं कि इस समस्या से छुटकारा दिलाएं। फिलहाल आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।